नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं news paper. दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच खेले जाने वाला तीसरा और आखिरी T20 match के प्लेइंग 11 की पूरा ऐलान हो चुका है। तो क्या होने वाली है तीसरे और आखिरी मुकाबले की प्लेइंग 11, बताएंगे आपको इस वीडियो में। तो अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम यह मुकाबला जीते तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच कल दूसरा T20 match खेला गया। कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम में होने वाले इस मुकाबले में श्रीलंका ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी करने का न्यौता दिया, जिसमें भारतीय टीम ने बल्लेबाजी करते हुए श्रीलंका को 132 रनों का लक्ष्य दिया, जिसे श्रीलंका ने जवाब में 2 गेंद शेष रहते ही यह मुकाबला अपने नाम कर लिया। हालांकि कृणाल पांड्या के कोरोना संक्रमित होने की वजह से वह उनके संपर्क में आए 7 अन्य खिलाड़ी आखिरी 2 मैचों का हिस्सा नहीं है। ऐसे में कल के मैच में टीम इंडिया सिर्फ 5 बल्लेबाजों के साथ उतरी, जिसमें भारतीय टीम की तरफ से Devdutt Padikkal, Rituraj Gaikwad, Nitish Rana और चेतन सकारिया को डेब्यू करने का मौका मिला। हालांकि तीसरे और आखिरी T20 match में प्लेइंग 11 बिल्कुल जैस की तैस रहने वाली है, क्योंकि खिलाड़ी चयन के लिए उपलब्ध नहीं है। और ऐसे में बात की जाए तीसरे मुकाबले की प्लेइंग 11 की, तो दोस्तों एक बार फिर से शिखर धवन, Devdutt Padikkal पारी का आगाज करेंगे। तो वहीं नंबर 3 पर ऋतुराज गायकवाड़ होंगे, नंबर 4 पर संजू सैमसन, नंबर 5 पर नीतीश राणा, नंबर 6 पर भुवनेश्वर कुमार तेज गेंदबाजी की बागडोर संभालेंगे। तो वहीं नंबर 7 पर कुलदीप यादव, नंबर 8 पर नवदीप सैनी, नंबर 9 पर राहुल चहर, नंबर 10 पर चेतन सकारिया, तो वही नंबर 11 और आखिरी खिलाड़ी होंगे वरुण चक्रवर्ती। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या भारतीय टीम यह सीरीज जीतेगी या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।